चलिए sir, again very very good evening. आज financial management की कुछ बच्चों का ना अभी एग्ज़ाम भी है, अभी एक एग्ज़ाम रहता है जो कल ख़त्म हो जाएगा। तो financial management जो आपका सब्जेक्ट है, आज सारी बातें इसके बारे में करने वाले हैं सिर्फ, और हम इंट्रोडक्शन यानी पूरा जान लेंगे अबाउट financial management में है क्या। सबसे पहले ये सब्जेक्ट ना हमारा bcom के अंदर है और ये प्रोग्राम में भी मिल जाता है आपको और ऑनर्स में भी मिल जाता है, ठीक है, प्रोग्राम में भी और ऑनर्स में भी। सर ये सेमेस्टर हर यूनिवर्सिटी का अलग-अलग होता है, लेकिन दिल्ली यूनिवर्सिटी में ये सेमेस्टर नंबर 5 के अंदर आता है। अब कुछ बच्चों के बहुत सारे सवाल हैं, उनके भी जवाब देंगे कि हमें कौन-कौन से सब्जेक्ट चूज करने हैं, क्या-क्या लेना चाहिए, नहीं लेना चाहिए, हर एक चीज़ का एक-एक करके डिस्कस करेंगे और कौन सा एग्जाम में कितने चैप्टर हैं, क्या-क्या समझेंगे इस चैप्टर में, वो सारी चीज़ें हम इसमें देखने वाले हैं। तो <clears throat> देखिए, अगर मैं बात करूँ ना फाइनेंशियल, तो फाइनेंशियल का मतलब बेसिकली होता है पैसा, मैनेजमेंट का मतलब मैनेज करना, और बिजनेस के अंदर अगर हम अकाउंट की बात करें ना तो अकाउंट बहुत टाइप के हुए। अकाउंट का अगर हम बात करें ब्रांचेस, सेक्शन, कौन-कौन से क्या करते थे। सबसे पहला हमने पढ़ा फाइनेंशियल अकाउंट, है ना, अपने syllabus के अकॉर्डिंग 11वीं में, 12वीं में, फर्स्ट ईयर में, सेकंड ईयर में हमने पढ़ा फाइनेंशियल अकाउंटिंग। इसके अंदर बहुत सारे पार्ट्स थे, सोल प्रोप्राइटर का था आपका, या फिर आपका कॉर्पोरेट अकाउंट था। तो ये सारी चीजें जो पढ़ा ना, इस ये पता है कौन करता है ये सारे काम? ये सारा काम होता है हमारा, अगर जॉब की बात करें तो एज अ अकाउंटेंट। अगर आप एज अ अकाउंटिंग नो, जॉब ढूंढ रहे हो, एज अ अकाउंटेंट अगर आप जॉब करना चाहते हो, तो आपके लिए जो बेसिक बेसिक बैलेंस शीट बनाना, पी एंड एल बनाना, वो चीजें जरूरी थी जो कि यहाँ पे सिखाया गया। उसके बाद साथ कुछ और भी बातें सिखाया गया आपको, income tax. Sir income tax क्यों सिखाया गया? ये भी एक मैं अकाउंट्स का ब्रांच ही मान के चल रहा हूं कि अगर किसी को अपना इस बैलेंस शीट वाले फील्ड से अगर मजा नहीं आ रहा, क्योंकि कॉमर्स का मतलब ऐसा थोड़ी है कॉमर्स लिया और अब बंद गए, आपको कॉमर्स में भी बहुत डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस हैं सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, ये समझना बहुत जरूरी है। तो जिसका मजा आ रहा है बैलेंस शीट बनाने में, पी एंड एल बनाने में, वो तो चला जाएगा अकाउंटेंट के लाइन में।
और जिसको इन, इनकम टैक्स में बहुत अच्छा लग रहा है तो वो चला जाएगा इनकम टैक्स कंसल्टेंसी डिपार्टमेंट में। कंसल्टेंसी डिपार्टमेंट क्या होता है, कोई व्यक्ति आपके पास आता है और वो अपना टैक्स का रिटर्न फाइल करवाता है, वो सजेशन लेता है कि भैया हम क्या करें, कैसे हम टैक्स का बेस्ट से बेस्ट सेविंग कर पाए, प्रॉपर्टी बेच रहे हैं तो अब बेचना चाहिए बाद में, तो ये कंसल्टेंसी में चला जाता है। इसके बाद अगर इसमें भी आपको अच्छा नहीं लग रहा तो आपको एक सब्जेक्ट और पढ़ाया गया, दैट इज कॉस्ट। कॉस्ट जो पढ़ाया गया उसके अंदर निकला कॉस्ट पर यूनिट कैसे निकालते हैं, आप सभी ने पढ़ रखा है तो मुझे ज्यादा एक्सप्लेन नहीं करना। इसके अंदर आपने क्या देखा सर कि कॉस्ट शीट कैसे बनता है, मशीन आवर रेट कैसे निकलता है, ऑपरेटिंग कॉस्ट कैसे निकलता है, बहुत सारी चीजों को आपने इसमें ऑब्जर्व किया। सर जिसका भी मन इसमें नहीं लग रहा बैलेंस शीट बनाने में तो वो चले जाते हैं, ये भी ऑप्शन अवेलेबल है, इसमें अपना करियर स्ट्रांग कर ले या कॉस्ट में अपना करियर स्ट्रांग कर ले। कॉस्ट का मतलब कि आपको वहां पे मैन्युफैक्चरिंग जैसे मारुति हो गया या हिंदुस्तान यूनिलीवर हो गया, तो वहां पे कॉस्ट अकाउंटेंट की बहुत जरूरत होती है, तो उसमें करियर बना सकते हैं। अब सर बच्चे का बोलता है कि सर मेरा इन सभी में से किसी में मन नहीं लग रहा, तो उनको पढ़ाया जा रहा है financial management. सर इसमें कहां जॉब लग सकती है और क्या सीखेंगे? बेसिकली फाइनेंस को मैनेज करना, फाइनेंस को मैनेज करना यानी एक तरीके से मैनेजरियल वर्क हो गया, मैनेजमेंट का वर्क हो गया, पैसे का। और जो फाइनेंस का मैनेजमेंट की बात किया जाए ना तो बिल्कुल जो टॉप लेवल के जो होते हैं ना वही करते हैं। अब किसी कंपनी के अंदर ये मशीनरी खरीदनी है या मशीनरी नहीं खरीदनी है, क्या कोई वर्कर डिसीजन ले सकता है उसका? नहीं ले सकता। उसके लिए डायरेक्टर, मैनेजमेंट, इस तरीके के लोग डिसीजन लेते हैं। और वो भी डिसीजन ऐसे नहीं करते कि जाओ ले लेते हैं, उसको पहले लॉजिकली सारी चीजें जितने मेथड से लगाते हैं कि इससे फ्यूचर में हमें फायदा मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा। <coughs> तो जो इस कोर्स में जाता है वो मैनेजमेंट में चला जाता है। और मैं कहूंगा सभी अकाउंट्स में से सबसे जो टॉप लेवल की जॉब होता है ना, <coughs> सॉरी, यहां चले जाएंगे। तो मैनेजमेंट हमारा लास्ट एक तरीके से फाइनल ईयर में है। और इनकम टैक्स के बाद भी बात करें ना तो बहुत लोग बोलते हैं सर हमारा इसमें भी मन नहीं लग रहा, तो उनको पढ़ाया जाता है फिर भाई आ जाओ आप जीएसटी सीख लो, जीएसटी भी आगे आएगा आपके सब्जेक्ट में। कुछ बोलते हैं सर मेरा इसमें भी लग नहीं रहा कि मुझे मजा नहीं आ रहा, तो फिर लॉ फील्ड में चले जाते हैं, जो लॉ भी पढ़ाया जाता है, जैसे कंपनी लॉ हो गया, बहुत सारे। तो commerce is a multiple option, लेकिन वो चीजें आपको समझना होगा कि आपका फील्ड क्या होता है। ये सारी चीजों को हम पढ़ चुके हैं, जिसमें से हमारा एक ये कोर सब्जेक्ट होता है financial management.
Core subject financial management. Sir financial management core subject का मतलब क्या है? मतलब यही है कि ये वो सब्जेक्ट है, वो पॉइंट है जिसके अंदर अगर आपको करियर बनाना है तो गुड अपॉर्चुनिटी रहता है। आपने कई बार सुना होगा कि हमें फ्यूचर में ना एमबीए करना है, और कॉमर्स के बच्चों का ना प्रायोरिटी रहता है एमबीए इन फाइनेंस, क्योंकि एमबीए का मतलब क्या है? मास्टर बिजनेस एडमिनिस्ट्रेटिव में। तो मास्टर किस चीज का? किसी एक पर्टिकुलर, तो आप मार्केटिंग में भी होते हो, फाइनेंस में भी होते हो, और डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी है, तो उनका मेन होता है एमबीए इन फाइनेंस। तो अगर आप आप एमबीए करते हो तो आपको ये सब्जेक्ट पढ़ना ही पढ़ना पड़ेगा आगे चल के। तो इसलिए मैं बोलता हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है। रेगुलर कॉलेज के जो बच्चे होंगे अभी, तो रेगुलर में तो उनको ऑप्शन नहीं दिया जाता है, रेगुलर में बोला जाता है कि भैया financial management ही पढ़ना है, ठीक है। तो ये था कुछ ओवरऑल कि हम अपने कॉमर्स को किस तरीके से आगे बढ़ाते जा रहे हैं। पहले हमने अकाउंट्स पढ़ा, फिर हमने टैक्स पढ़ा, फिर हमने कॉस्ट अकाउंट पढ़ा, फिर हमने इस पे आ गए। तो ये लास्ट पढ़ा होता है एक तरीके से अकाउंट्स के फॉर्मेट का। इसके बाद आप मैनेजमेंट में जाओगे तो और हाई लेवल का पढ़ना पड़ता है। मैं high level in the sense कि हमें <coughs> financial management के अंदर ही आपको बड़ी बड़ी जैसे पोर्टफोलियो मैनेजमेंट हो गया, वो थोड़ा और आ जाता है फंडामेंटल इन्वेस्टमेंट टाइप में, ठीक है ना। सर syllabus क्या है इसका? इसका syllabus आपके पांच यूनिट है, जैसे हर बार देखते हैं पांच यूनिट। यूनिट नंबर वन में दो चैप्टर है आपका, टाइम वैल्यू ऑफ मनी, जिसने बिजनेस स्टैट्स बिजनेस मैथमेटिक्स पढ़ा होगा उसने एमओएफ मैथमेटिक्स ऑफ फाइनेंस पढ़ा होगा, ठीक है। तो जो वो वहां पे था, यहां पे हम पढ़ाते हैं आपको according to time value of money. और ये इंट्रोडक्शन तो हमेशा से हर किताब का पहला चैप्टर तो थ्योरी का ही रहा है, कोई भी किताब उठा लो जनरली, तो ये थ्योरी का है। सर ये यूनिट आपका जो है वो 15 मार्क्स का है। हर एक यूनिट du ने इस बार कर रखा है आपका 15 नंबर, ठीक है ना। हाँ, एक थ्योरेटिकल एक प्रैक्टिकल। अब अगला यूनिट नंबर टू, इसके अंदर कैपिटल बजटिंग इंट्रोडक्शन और capital budgeting technique. Capital budgeting basically क्या होता है, यहाँ पे कैपिटल का मतलब जब पढ़ेंगे तो देखेंगे कैपिटल का मतलब यहाँ पे होता है एसेट्स। तो एसेट्स को खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए, अगर खरीदते हैं तो कितना नुकसान होगा और कहीं और से खरीदा जाए, तो एक मैनेजमेंट वाला काम आएगा। हालांकि ये दोनों चैप्टर को अलग-अलग चैप्टर आपके syllabus में करा गया है, लेकिन मैं इसको एक ही चैप्टर मानता हूं। ये अकेला चैप्टर आपका पंद्रह नंबर का आता है। तीसरे यूनिट में आपके ढेर सारे चैप्टर हैं, cost of capital, leverage, EBIT, leverage capital structure, factor of capital structure. थोड़ा थोड़ा हिंट दे देता हूं सर। कॉस्ट ऑफ कैपिटल में क्या पढ़ेंगे कि हम लोन को लें या डिबेंचर इशू करें या इक्विटी, यानी कर्जा जो लेंगे उस कर्जा सबसे सस्ता कहां पड़ेगा कंपनी को, वहां से लेंगे, तो ये सिखाया जाएगा। लीवरेज, लीवरेज का मतलब होता है कि हमें अपना सेल्स कितने परसेंट बढ़ाना चाहिए तो कि हमें बेनिफिट मिले।
इसके बाद आगे हमारा फैक्टर कैपिटल स्ट्रक्चर, कौन कौन से ऐसे फैक्टर्स है जो कैपिटल स्ट्रक्चर को अफेक्ट करता है, तो ये इस यूनिट में जब हम पढ़ेंगे तो बिल्कुल डिटेल में पढ़ने वाले हैं। तो टोटल चैप्टर 9 हो गए ये। डिविडेंड डिसीजन, हालाँकि मैं इसे एक ही चैप्टर मानता हूँ, ये भी सर 15 नंबर का चैप्टर आएगा एग्जाम में, सर ये भी 15 मार्क्स का चैप्टर आएगा, ये syllabus आप लिख लीजिएगा। इसके बाद अगला फिफ्थ यूनिट है और इसमें से भी 15 मार्क्स का आपका पूछा जाएगा। इसके अंदर क्या है सर, एक वर्किंग कैपिटल, आप सभी ने वर्किंग कैपिटल सुना भी है, पहले देखा भी है, current assets minus current liability, वो शॉर्ट फॉर्म में करते थे, अब थोड़ा और डिटेल में जाएँगे कि भाई वर्किंग कैपिटल कैसे निकाला जाए। इसके बाद मैनेजमेंट कैश, कैश को कैसे मैनेज किया जाता है, इन्वेंट्री स्टॉक को मैनेज, ये बेसिकली ईओक्यू जो किया था ना आपने वही है, लास्ट वाला सोलवा चैप्टर, ठीक है। तो हेयर आपका पूरा का पूरा syllabus है एज पर du syllabus, ठीक है, जिसके अंदर हमें कैसे करना है, नहीं करना है। सबसे पहले हम क्या रेफर करने वाले हैं, हम इसके लिए बुक भी यूज करेंगे इस बार, क्योंकि हमारे पास सबसे बेहतर टाइम मैं समझता हूं इस बार मिल रहा है, पूरे छह महीने जो एक्चुअल एक स्टूडेंट को टाइम मिलना चाहिए। बाकी का सेमेस्टर तो दौड़ते दौड़ते निकला है, तीन महीने चार महीने, पहला सेमेस्टर के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरे में भी टाइम नहीं दिया, तीसरे के बाद फिर चौथे में। ये सेमेस्टर ऐसा मैं मानता हूं जिसमें आपकी अच्छी सी मैं पढ़ाई करवा सकता हूं, एक एक चीज को एग्जाम में वेदर आए या ना आए, लेकिन एक एक पॉइंट्स को मैं कवर कर सकता हूं। तो इसलिए हमारे पास टाइम है, तो इस बार हम बुक को भी करने वाले हैं, सेकंड प्लस टेन ईयर भी पूरा करने वाले हैं। सर अगर बुक की बात करें तो कौन सा बुक यूज करेंगे? आपके दिल्ली यूनिवर्सिटी में जो सबसे फेमस सबसे पॉपुलर बुक है वो है हमारा आरपी रस्तोगी। आरपी रस्तोगी बुक का नाम देख लीजिए, किसमें? हाँ दोनों में एक ही बुक है, आरपी रस्तोगी। चाहे बच्चा ऑनर्स का हो चाहे प्रोग्राम हो। टेन ईयर शिवदास का आपका टेन ईयर अभी आया नहीं है क्योंकि उसमें अभी अपडेट आएगा तो मैं बता दूंगा जब आएगा। पहले हम बुक से स्टार्ट करेंगे, ठीक है ना। सर कौन सी बुक लेनी है? लेटेस्ट बुक लें आप। financial management कभी बदलता ही नहीं है, तो अगर आपके पास पिछले साल की बुक हो, उससे पिछले साल की बुक हो, उससे पिछले साल की भी बुक हो, चलेगा, तो इसमें दिक्कत नहीं है। जो एसओएल के बच्चे हैं उनका लाइब्रेरी कार्ड बना होता है, तो अभी जाके अपने लाइब्रेरी से इशू करवा लो, एक साल के लिए बुक हो जाएगा। तो बहुत सारी बुक पड़ी हुई है वहाँ पे financial management की, और जो रेगुलर के हैं वो लाइब्रेरी से अपना ले लेंगे, और नहीं तो फिर आप बाय भी कर सकते हो। तो ये हमारा पूरा का पूरा स्ट्रेटेजी रहेगा। हम सबसे पहले जो यूनिट नंबर फाइव स्टार्ट करेंगे, सबसे पहले हम स्टार्ट करने वाले हैं यूनिट नंबर फाइव। सर ऐसा क्यों? इसमें कुछ आसान आसान चैप्टर है और जो मैंने पहले कभी पढ़ा हुआ है पहले मैं वो चीजें आपको करवा दूं।
जिससे आपको थोड़ा सा क्या होगा, हेल्प मिलेगा, बेनिफिट मिलेगा, जिसका इस यूनिट का कहीं दूर दूर तक इन किसी से कनेक्शन नहीं है, इसलिए मैं पहले ये यूनिट करा दूंगा आपको, ठीक है, जो 15 मार्क्स का आएगा। इसमें चैप्टर भी ज्यादा है और इसको पहले हम कवर करेंगे, बुक से भी कवर कर लेंगे सर, 10 ईयर से भी कवर कर लेंगे, सारी चीजों से कवर कर लेंगे। <clears throat> अभी बता देंगे सारा अदर सब्जेक्ट्स का भी क्या क्या है, कौन कौन सा सब्जेक्ट हम स्टार्ट करेंगे नहीं करेंगे। हाँ जी, financial management अभी सारी बातें करेंगे। तो मैं अभी जो बता रहा हूं ये बता रहा हूं financial management, और शॉर्ट फॉर्म में ना इसको हम एफएम भी बोलते हैं, और भी शॉर्ट फॉर्म में कई बार हम इसे एसएफएम भी बोल देते हैं, strategic and financial management, but S M S F M बड़ा हो जाता है। जो बच्चा सीए कर रहा होगा उसे अच्छे से पता होगा financial management एक अलग सब्जेक्ट होता है, उसके उसमें से मार्क्स भी आते हैं। आपका ग्रुप टू का लास्ट पेपर होता है financial management एंड इकोनॉमिक्स, जो कि पढ़ रहा होगा सीए वगैरह इंटरमीडिएट, क्योंकि बच्चे कुछ ना कुछ कर ही रहे होते हैं। सर ये कोर्स मैं आपके लाइफ के लिए इसलिए इंपॉर्टेंट कहूंगा क्योंकि आगे फर्दर एमबीए करते हो और बेस्ट अपॉर्चुनिटी रहता है कि एमबीए आप du से करो। du sol वालों ने भी अभी मेरिट नहीं, मेरिट बेसिस पे एडमिशन ले रहे हैं, और आने वाले टाइम में दो से तीन साल होगा ना तो वो भी अब टेस्ट लेना चालू कर देंगे, क्योंकि अभी बच्चों को अवेयर नहीं है तो वो सोच रहे हैं कि पहले सीटें फुल कर ले, बाद में दिक्कत होगी। तो आपके पास वहां पे भी ये सब्जेक्ट आएगा तो वहां आप परेशान होंगे, बेटर है कि आप अभी इसको पढ़ लें। पहला तो हमारा ये सारा का सारा ओवरऑल syllabus था, हम पूरी बुक को कवर करने वाले हैं। बुक के अंदर प्रैक्टिकल है, इलिस्ट्रेशन है, व्हाटएवर है, सारी चीजें बिल्कुल बुक्स के अप्रोच से और टेन ईयर के अप्रोच से पढ़ेंगे। हमारे पास एग्जाम जो है नवंबर मंथ में होगा और लास्ट में एग्जाम होगा, वो सारी चीजों को हम अच्छे से धीरे धीरे कवर करेंगे नवंबर एंड में या नवंबर पंद्रह सोलह तक। हाँ, तो वही एग्जाम का टेन्योर रहेगा। अभी हमारे पास जून जुलाई अगस्त, कल कुछ बच्चों का पेपर भी है, मैं मानता हूं, तो मैं ज़्यादा वक्त आज नहीं लूंगा। मैं जो चैप्टर स्टार्ट करने वाला हूं यूनिट टू, वो मैं नेक्स्ट क्लास के अंदर स्टार्ट करूंगा, क्योंकि कल पेपर दे देंगे बच्चे। और हम स्टार्टिंग से लेके एंडिंग तक और बीच बीच में ये भी डिस्कशन कर लेंगे। इतना टाइम है कि करियर से रिलेटेड भी हम कुछ बातें कर सकेंगे इस वाले सेमेस्टर में, और इस सेमेस्टर में होना भी चाहिए क्योंकि आपका इस सेमेस्टर लास्ट है, इसके बाद आप ग्रेजुएट हो जाओगे एक मई के अंदर, मतलब नेक्स्ट पता भी नहीं चलेगा साल निकल गया, और उस टाइम पे आपको फैसला पहले ही लेना पड़ता है कि आपको करना क्या है। और सेमेस्टर पाँच और छः आपका हमेशा से आसान बनाया जाता है, उसके पीछे कारण ये रहता है कि बच्चा जो है सेमेस्टर पाँच के बाद किसी ना किसी कोर्स में जाएगा तो उसकी प्रिपरेशन करेगा। कुछ बच्चे एमबीए में जाएंगे तो कैट की तैयारी करेंगे, कुछ बच्चे गवर्नमेंट जॉब की सोच रहे होंगे सीजीएल एसएससी वगैरह का वो तैयारी कर लेंगे, कुछ बच्चे यूपीएससी अगर प्लान कर रहे हैं तो अभी से तैयारी करेंगे ताकि उनका एक साल बच जाए।